नमस्कार साथियों, CLASSAGAIN सबकी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। साथियों, इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं बांग्लादेश के ऊपर। आप सभी को पता चल गया होगा कि बांग्लादेश में शेख हसीना ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। वे देश छोड़कर भारत पहुंच चुकी है। बांग्लादेश के आर्मी चीफ जनरल वकार उज जमान ने कहा कि सेना अंतरिम सरकार बनाएगी। राजधानी ढाका सहित देश भर में सेना तैनात कर दी गई है। कुछ समय पहले तक शेख हसीना को दुनिया के प्रभावशाली लीडर्स में गिना जा रहा था और उन्हें बांग्लादेश की इकोनॉमी को बदलने वाला मसीहा कहा जाता था। बांग्लादेश में निवेश के लिए भारत और चीन उन्हें लुभाने की कोशिश में जुटे थे। अब ऐसा क्या हो गया कि 15 साल से सत्ता पर काबिज शेख हसीना खुद अपने देश में सुरक्षित नहीं रही और वो भारत आ गई। दरअसल शेख हसीना के पतन की कहानी की शुरुआत दो महीने पहले ढाका हाईकोर्ट के फैसले से शुरू होती है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पिछले 60 दिनों की वे तीन घटनाएं हम लोग चर्चा करेंगे जिसके चलते उन्हें 15 साल की सत्ता गंवानी पड़ी। तो साथियों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में अपने साथियों के साथ शेयर भी करें। आइए हम लोग शुरू करते हैं। तो पहली वजह जो हम लोगों के सामने दिख रहा है वो है आरक्षण पर ढाका हाईकोर्ट का फैसला। दरअसल बांग्लादेश 1971 में आजाद हुआ था। इसी साल वहां पर 80% कोटा सिस्टम लागू हुआ। बांग्लादेशी अखबार द डेली स्टार की रिपोर्ट के मुताबिक इसमें स्वतंत्रता सेनानियों के बच्चों को नौकरी में 30% आरक्षण, पिछड़े जिलों के लिए 40% आरक्षण और महिलाओं के लिए 10% आरक्षण दिया गया था। सामान्य छात्रों के लिए सिर्फ 20% सीटें रखी गई थी। कुछ विरोध के बाद 1976 में पिछड़े जिलों के लिए आरक्षण को 20% कर दिया गया। सामान्य छात्रों को इसका थोड़ा फायदा मिला, उनके लिए 40% सीटें हो गई। 1985 में पिछड़े जिलों का आरक्षण और घटाकर 10% कर दिया गया और अल्पसंख्यकों के लिए 5% कोटा जोड़ दिया गया। इससे समान छात्रों के लिए 45% सीटें हो गई। शुरू में स्वतंत्रता सेनानियों के बेटे बेटियों को ही आरक्षण मिलता था। कुछ सालों के बाद स्वतंत्रता सेनानियों के बच्चों को मिलने वाली सीटें खाली रहने लगी। इसका फायदा सामान्य छात्रों को मिलता था। हालांकि 2009 में स्वतंत्रता सेनानियों के पोते और पोतियों को भी आरक्षण मिलने लगा। इससे सामान्य छात्रों की नाराजगी बढ़ गई और साल 2012 में विकलांग छात्रों के लिए भी 1% कोटा जोड़ दिया गया। इससे कुल कोटा 56% का हो गया और साल 2018 में 4 महीने तक छात्रों के प्रदर्शन के बाद शेख हसीना की सरकार ने कोटा सिस्टम खत्म कर दिया था। दूसरी तरफ 5 जून 2024 को ढाका हाईकोर्ट ने एक फैसला सुनाया और सरकार को पुराना कोटा सिस्टम बहाल करने का आदेश दिया। कोर्ट ने कहा कि 2018 से पहले जैसे आरक्षण मिलता था उसे फिर से उसी तरह लागू किया जाए। इससे सामान्य वर्ग के छात्र भड़क गए और सड़कों पर उतर आए। बांग्लादेश में दरअसल 2012 में कोटा सिस्टम कुछ इस प्रकार से था कि सामान्य छात्रों के लिए 44% आरक्षण था, स्वतंत्रता सेनानियों के बच्चों को 30 परसेंट आरक्षण, पिछड़े जिलों के लिए 10 परसेंट, महिलाओं के लिए 10 परसेंट, अल्पसंख्यकों के लिए 5 परसेंट और विकलांग छात्रों के लिए एक परसेंट। तो इसकी दूसरी वजह यह नजर आ रही है कि शेख हसीना ने प्रदर्शनकारियों को पाकिस्तान समर्थक रजाकार कह दिया था। अगर स्वतंत्रता सेनानियों के बेटे पोतों को आरक्षण नहीं मिलेगा तो क्या रजाकारों के पोते पोतों को आरक्षण मिलेगा? तो कुछ इस प्रकार का स्टेटमेंट प्रधानमंत्री शेख हसीना के द्वारा दी गई थी, जो कि 14 जुलाई को दिए गए एक इंटरव्यू में ये बात कही गई थी। रजाकारों के जिक्र भर से ढाका में चल रहा आरक्षण विरोधी प्रदर्शन हिंसक हो गया। प्रदर्शनकारी छात्रों ने उस सरकारी टीवी चैनल में आग लगा दी जिसे प्रधानमंत्री शेख हसीना ने इंटरव्यू दिया था। ढाका यूनिवर्सिटी में तुई के आमी के रजाकार रजाकार यानी कि तुम कौन, गद्दार गद्दार के नारे गूंजने लगे और प्रदर्शन हिंसक हो गया। इनमें इनमें 300 से ज्यादा लोगों को जान गंवानी पड़ी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शेख हसीना ने प्रदर्शनकारियों को अपमानित करने के लिए और जनता के बीच उनकी छवि को नुकसान पहुंचाने के लिए उन्हें रजाकार बुलाया था। अपनी मांग के लिए प्रदर्शन कर रहे छात्रों को रजाकार बुलाना शेख हसीना को भारी पड़ गया और बयान से पहले शेख हसीना ने भी ये नहीं सोचा होगा कि प्रदर्शनकारियों को रजाकार कह देना उनकी सरकार को इतना भारी पड़ेगा कि बांग्लादेश का प्रदर्शन पूरी दुनिया की निगाह में आ जाएगा। छात्रों ने रजाकार शब्द को सरकार के खिलाफ अपना हथियार बना दिया। उन्होंने जनता के बीच ये मैसेज दिया कि सरकार कैसे परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों को सिर्फ अपनी मांग रखने के लिए गद्दार साबित करना चाहती है। और इस प्रकार से बांग्लादेश का जो अखबार है the daily star, उनके अनुसार प्रधानमंत्री के बाद उनकी पार्टी के काफी नेताओं ने भी इसी तरह के बयान देकर प्रदर्शनकारी छात्रों के आक्रोश को और भड़काया। समाज कल्याण मंत्री दीपू मोनी ने कहा कि रजाकारों को बांग्लादेश के पवित्र झंडे को थामने का कोई हक नहीं है। वहीं सूचना एवं प्रसारण राज्य मंत्री मोहम्मद अली अराफत ने कहा, रजाकारों की कोई भी मांग स्वीकार नहीं की जाएगी। नेताओं के ऐसे बयानों से उग्र हुए छात्रों का प्रदर्शन और तेज हो गया। सरकार जिन्हें गद्दार यानी रजाकार साबित करना चाहती थी, वे जनता की नजरों में हीरो बन गए। अब सवाल ये है कि शेख हसीना ने जिन रजाकारों का जिक्र किया था वे आखिर कौन हैं? दरअसल साल 1971 में बांग्लादेश के लिए हुई जंग में पाकिस्तान को सरेंडर करे दो दिन गुजर चुके थे। 18 दिसंबर की सुबह ढाका के बाहरी इलाके में एक के बाद एक 125 लाशें मिलती हैं। सभी के हाथ पीछे बंधे हुए थे। इनकी पहचान कर पाना भी मुश्किल हो रहा था। उनमें से कुछ को गोली मारी गई थी, कुछ का गला घोंटा गया था, तो कुछ को राइफल में लगे चाकू से गोद दिया गया था। ये सभी 125 लोग बांग्लादेश की जानी मानी हस्तियां थी। ये उन 300 लोगों में से थे जिन्हें रजाकारों ने बंधक बना लिया था ताकि उनकी जान के बदले वे बांग्लादेश में लगातार आगे बढ़ रही भारतीय सेना से अपनी बात मनवा सके। हालांकि जैसे ही उन्हें पाकिस्तान के घुटने टेक देने की भनक लगी, रजाकारों ने सभी बंधकों को मार डाला। ढाका के बाहर एक फैक्ट्री और मस्जिद को रजाकारों ने ठिकाना बनाया था। यहाँ से वे उन लोगों पर भी गोलियां बरसा रहे थे जो अपने रिश्तेदारों की लाशें पहचानने के लिए वहां पहुंच रहे थे। भारतीय सैनिकों को जैसे ही इसकी जानकारी मिली, वे तुरंत वहां पहुंचे और फैक्ट्री को रजाकारों से छुड़ाया। फैक्ट्री के पास और भी बंगालियों की लाशें मिली जिन्हें गड्ढों में फेंका गया था। भारतीय सेना की कार्रवाई में जिंदा बचे दो रजाकारों ने सरेंडर किया। इन्होंने 300 लोगों की जान लेने की बात कबूल की। 1971 की जंग के दौरान बांग्लादेश में रजाकार होना कोई आम बात नहीं रह गई थी। रजाकार अरबी भाषा का शब्द है जिसका मतलब है स्वयंसेवक या साथ देने वाला। हालांकि बांग्लादेश में इसे बहुत अपमानजनक माना जाने लगा। रजाकार का मतलब गद्दार हो गया, जिन्होंने पाकिस्तानी जनरल टिक्का खान के इशारे पर 1971 की लड़ाई में अपनों का ही खून बहाया। पूर्वी पाकिस्तान पहुंचकर टिक्का खान ने आज़ादी के लिए प्रदर्शन कर रहे मुक्ति वाहिनी मोर्चे पर लगाम लगाने के लिए तीन तरह की मिलिशिया बनाई, अल बद्र, अल शम्स और रजाकार। टिक्का खान के आदेश पर जमात इस्लामी के नेता मौलाना अबुल कलाम को रजाकारों का नेता बनाया गया और शुरुआत में रजाकार सेना में सिर्फ छियानवे लोग थे, बाद में इसकी संख्या बढ़कर पचास हजार के करीब पहुंच गई। रजाकारों में बंटवारे के वक्त बिहार से बांग्लादेश जाने वाले उर्दू भाषी मुस्लिम शामिल थे। यह पाकिस्तान के समर्थक थे और नहीं चाहते थे कि भाषा के नाम पर अलग देश बांग्लादेश बने। येलेना बीबरमैन ने अपनी एक किताब gambling with violence state outsourcing of war in Pakistan and India में पूर्व रजाकार के हवाले से लिखा है कि वे गरीब और अनपढ़ थे। इन्हें यकीन था कि वे इस्लाम के लिए लड़ रहे हैं। टिक्का खान ने मुजीबुर रहमान की अवामी लीग के खिलाफ डायरेक्ट मिलिट्री एक्शन शुरू कर दिया। 25 मार्च को शुरू हुए इस ऑपरेशन को सर्च लाइट नाम से भी जाना जाता है। आंकड़ों के मुताबिक पाकिस्तानी सेना और मिलिशिया की बर्बर कार्रवाई में हजारों बंगाली मारे गए थे। रावलपिंडी का हीरो बुलाया जाने वाला टिक्का खान इस घटना के बाद बंगाल का कसाई कहा जाने लगा। अब हम लोग तीसरी वजह के ऊपर चर्चा करते हैं, जो कि शेख हसीना की छात्रों की मौत पर चुप्पी और मेट्रो जलाने पर आंसू बहाए गए। दरअसल शेख हसीना बांग्लादेश में हुए हिंसक प्रदर्शन के बाद हुए नुकसान को देखने के लिए 25 जुलाई को मीरपुर 10 मेट्रो स्टेशन का दौरा करने पहुंची। उस दौरान इस दौरान मेट्रो स्टेशन में हुई तोड़फोड़ को देखकर शेख हसीना के आंसू निकल पड़े। शेख हसीना अपने आंसुओं को टिश्यू पेपर से पोंछते हुए नजर आई। हालांकि उन्होंने प्रदर्शन में 200 से ज्यादा छात्रों की मौत पर एक बार भी कुछ नहीं कहा। पिछले महीने विरोध प्रदर्शन को लीड कर रहे छह लोगों को डिटेक्टिव ब्रांच के डिटेक्टिव ब्रांच ने सेफ रखने के नाम पर छह दिनों तक बंधक बनाकर रखा था। इनमें से नाहिद इस्लाम, आसिफ महमूद, अबू बकर मजूमदार घायल थे और अस्पतालों में इलाज करा रहे थे। उन्हें वहां से उठा लिया गया। इन सभी से आंदोलन को वापस लेने के लिए जबरदस्ती वीडियो बनवाया गया। जब ये कैद में थे तब गृह मंत्री ये दावा कर रहे थे कि उन्होंने अपनी मर्जी से आंदोलन को खत्म करने की बात कही है। जब मामला खुला तो प्रदर्शनकारी जब मामला खुला तो प्रदर्शनकारियों का गुस्सा और भड़क गया। प्रदर्शन इतना बढ़ गया कि हजारों लोग सड़कों पर उतर गए। तो इस प्रकार से बांग्लादेश में एक बार फिर से हिंसा का दौर शुरू हो गया। इस बार हजारों प्रदर्शनकारी प्रधानमंत्री शेख हसीना के इस्तीफे की मांग को लेकर सड़क पर उतर आए और 4 अगस्त को प्रदर्शनकारी और पुलिस के बीच कई जगहों पर हिंसक झड़प हुई। अब तक करीब करीब 97 लोगों की मौत हो चुकी है और मरने वालों में से 14 पुलिस वाले भी शामिल हैं। वहीं अब तक गोली लगने से घायल हुए 40 से अधिक लोगों को 40 से अधिक लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सरकार ने हिंसा पर काबू करने के लिए देश भर में कर्फ्यू लगा दिया, साथ ही अगले तीन दिनों के लिए छुट्टी की घोषणा कर दी। तो इस प्रकार से बांग्लादेश में दो महीने से चले आ रहे आरक्षण विरोधी छात्र आंदोलन के बाद प्रधानमंत्री शेख हसीना को सोमवार यानी कि 5 अगस्त को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। हिंसक माहौल के चलते शेख हसीना को देश छोड़कर भागना पड़ा। वे सेना के विमान में रवाना हुई और खबरों के मुताबिक उनकी बहन रेहाना भी साथ थी। वे बंगाल के रास्ते दिल्ली पहुंच गई हैं और मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो उनका विमान गाजियाबाद के उनका विमान गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पर उतर गया था और उसके बाद वे लंदन, फिनलैंड या दूसरे देश जा सकती हैं। बांग्लादेश के सेना प्रमुख ने कहा कि हम अंतरिम सरकार बनाएंगे और देश को अब हम संभालेंगे। आंदोलन में जिन लोगों की हत्या की गई है उन्हें इंसाफ दिलाया जाएगा। इससे पहले पड़ोसी देश श्रीलंका में भी आर्थिक संकट के बाद राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे की सरकार के खिलाफ हिंसक आंदोलन हुआ था और जुलाई 2022 में ऐसी स्थिति बन गई थी कि लोग सरकार के खिलाफ सड़क पर उतर आए थे और राष्ट्रपति भवन में घुस गए थे। तो फिलहाल के लिए अपडेट ये है कि प्रदर्शनकारी प्रधानमंत्री आवास में दाखिल हुए हैं और वहां पर उन्होंने तोड़फोड़ और आगजनी की है। राजधानी ढाका में चार लाख लोग सड़कों पर हैं, जगह जगह तोड़फोड़ की जा रही है। पुलिस प्रदर्शनकारियों के बीच झड़प में सोमवार को छह लोग मारे गए। प्रदर्शनकारियों ने दो हाईवे पर कब्जा किया हुआ है और अब तक 300 लोगों की जान जा चुकी है। इनमें ज़्यादातर छात्र हैं। बीएसएफ ने भारत बांग्लादेश पर अलर्ट बढ़ा दिया है। आर्मी ने देश की प्रमुख पार्टियों के नेताओं के साथ बैठक की है और 18 सदस्यीय 18 सदस्यीय अंतरिम सरकार प्रस्तावित की गई है। सेना इस सरकार को बनाएगी। भारत ने बांग्लादेश जाने वाली सभी ट्रेनें रद्द कर दी हैं। एयर इंडिया ने भी विमान सेवा सस्पेंड कर दी है। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है और उन्हें अपडेट दिया है। प्रतिपक्ष नेता राहुल गांधी ने भी विदेश मंत्री से मुलाकात की है। तो साथियों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। फर्दर आगे कुछ अपडेट होता है तो हम लोग एक नई वीडियो में चर्चा कर लेंगे। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।
যে দেশে একটা ক্রান্তিকাল চলছে, আমি সমস্ত রাজনৈতিক দলের নেতৃবৃন্দকে এখানে আমন্ত্রণ করেছিলাম। ওনারা এখানে এসেছেন, আমরা একটা সুন্দর আলোচনা করেছি। সেখানে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে একটা ইন্টারিম গভর্নমেন্ট আমরা ফর্ম করব এবং ইন্টারিম গভর্নমেন্টের মাধ্যমে এদেশের সমস্ত কার্যকলাপ চলবে। আমরা এখন মহামান্য রাষ্ট্রপতির কাছে যাব, যে এই ইন্টারিম গভর্নমেন্ট ফর্মের ব্যাপারে ওনার সাথে আলাপ আলোচনা করে আমরা একটা ইন্টারিম গভর্নমেন্ট ফর্ম করে দেশ পরিচালনা করব।